दोस्तों, अगर आप भी सीलिंग बनाने के लिए अगर इस तरह से टी बनाते होंगे तो मैं आशा करता हूं कि आप फर्शी और आरी की मदद से इसको कट करके निकालते होंगे, आपको बहुत सारा दिक्कत होता होगा। तो मैं आज आपके लिए एक अच्छा सोल्यूशन लेकर आया हूँ। जो भी कटिंग करूँगा मैं कटर मशीन से करूँगा, आरी और फर्शी का इस्तेमाल नहीं करूँगा। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं कमलेश आपके अपने चैनल KK furniture में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट बस एक ही करूंगा, वीडियो कंप्लीट देखें तो ही आपको समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, हमने प्लाई को कट कर लिया है। हमने प्लाई को चार इंच चौड़ा कट रख काट रखा है और इसको आठ इंच लंबा काट रखा है। ये हमारा सीलिंग में जाएगा और जो दूसरा वाला प्लाई है उसको भी हमने चार इंच ही चौड़ा कट करके रखा है और इसकी लंबाई आप आपके रिकॉर्डिंग कट कर कट कर सकते हैं जितना आपको लंबा होना चाहिए। और यहाँ पे हमको कट किस तरह से करना है, जो इसमें खांचा बनाना है किस तरह से बनाना है 45 degree, तो कुछ इस तरह से इसमें मतलब कटिंग करना है। यहाँ पे मैं आपको मार्किंग करके दिखा देता हूँ, इसी एंगल में आपको कट करना है। तो कट करने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पौन इंच बाई सात सूत का प्लाई लिए हैं और उस प्लाई को यहाँ पे फिक्स कर दे रहे हैं। फिक्स कितना पे करना है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम स्क्रू ला के इसको फिक्स कर देते हैं। इसको हमने जो धार है वहाँ से तीन इंच में एक सूत कम है, तीन इंच मान लीजिए। और यहाँ पे देखेंगे सात सूत एक इंच के आसपास हमारा पट्टी है। और अब इसके बाद यहाँ पे जब पट्टी इस तरह से जो प्लाई रख के देखेंगे तो ये हमारा कुछ एंगल बन गया है, जिसके जिस एंगल में हमको कटिंग करना है। उसके बाद यहाँ पे हम प्लाई जब कटर मशीन को रखते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे तो जो ब्लेड है वो थोड़ा नीचे है, तो इसको ऊपर करने के लिए हमने यहाँ पे सिक्स एम का प्लाई काट रखा है, उसको हम क्या करेंगे यहाँ पे नीचे रख देंगे और उसके बाद यहाँ पे कटर मशीन को इसके ऊपर रखेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे हमारा जो ब्लेड है वो ऊपर हो चुका है। तो इसको ये सही एंगल है। अब हम क्या करते हैं, लकड़ी को ऐसा फिक्स कर देते हैं। तो प्लाई को दोस्तों हमने फिक्स कर लिया। अब हम क्या कटर मशीन को यहाँ पे रख देंगे और उसके बाद ये एक वेस्टेज प्लाई लेंगे, उसमें कुछ इस तरह से मार्किंग कर लेंगे एक पौन इंच का, ताकि हमको मालूम चलेगा हमारा ब्लेड अंदर बाहर कितना हो रहा है। और उसके बाद इसमें कट लगाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमने एक तरफ का कट लगाया है, तो एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा कट हुआ है। इसमें आपको बस एक ही ध्यान देना है कि जो मार्किंग है उसके आगे ब्लेड नहीं जाना चाहिए। और मैंने दूसरे तरफ का भी कट लगा दिया है, बस वही आपको ध्यान देना है, जो मार्किंग है उससे अंदर आपका कटर मशीन का ब्लेड बाहर नहीं आना है। तो फाइनली दोस्तों हमारा जो अच्छा वाला पीस है जो हमको यूज में लेना है उसको भी हमने कट कर लिया है। अब हम जो हाइट वाला उसको कट करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अगर डायरेक्ट को कटर मशीन को इस तरह से हम रख के कट करते हैं तो जो हमारा लाइन है, जो मार्किंग है उससे ऊपर ब्लेड चल रहा है। तो उसको सेटिंग में लाने के लिए क्या करेंगे, जो सिक्स एम का प्लाई है उसके बगल में कटर मशीन को रख देंगे, तो जो हमारा एंगल है वो मतलब जो हाइट है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको पीछे अभी देखिए ये हमारा जो कटर मशीन है पीछे झुका हुआ है, तो उसको सीधा करने के लिए हम यहाँ पीछे पैकिंग रख देंगे, तो जो हमारा कटर मशीन का प्लेट है वो फोर्टी मतलब गुनिया में हो जाएगा।
और यहाँ पे देखेंगे हमारा ब्लेड थोड़ा बाहर ज़्यादा है तो इसको कम करना है। इसको कम किस तरह से करना है, आपको क्या करना है, जो जो 45 डिग्री कटिंग हुआ है उसमें यहाँ पे काट कोने से मार्किंग कर लेना है। फिर वो मार्किंग के हिसाब से आप ब्लेड को सेट कर लेना है ताकि ब्लेड बाहर ना आए, नहीं तो जो अंदर वाला एरिया है वो कट जाएगा। तो यहाँ पे हम इस तरह से सेट कर लेते हैं। आप यहाँ पे नज़दीक से देखेंगे तो मार्किंग की लेवल ही हमारा ब्लेड बाहर निकल रहा है। तो कुछ इस तरह से आपको भी सेट कर लेना है, उसके बाद इसका कटिंग कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों देखेंगे तो ये हमारा कटिंग हो गया। अब हमारा जो अच्छा वाला पीस है जो हमको काम में लेना है उसको हम कट कर देते हैं। तो फाइनली दोस्तों ये भी पीस हमारा कट हो चुका है। आप देखेंगे इतनी फिनिशिंग के साथ कहीं भी एक्स्ट्रा कटिंग नहीं हुआ है, एकदम बराबर कटिंग हुआ है। अब हमको क्या करना है दोस्तों, जो ऊपर जो ceiling को टाइट, जो ceiling में टाइट होगा वो उस पीस में हमको इस तरह से रख देना है, एकदम बाहर की तरफ से लेबल रख देना है और जो क्रॉस कटिंग हुआ है उसमें इस तरह से मार्किंग कर लेना है। और मार्किंग करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो पीस है उसको इस तरह सुला लेना है और ऊपर जो साइड जो नीचे की तरफ लटकेगा वो वाले पार्टी को इस तरह से रख लेना है और यहाँ पे एक लंबा मार्किंग खींच लेना है। वो खींचना क्योंकि क्योंकि इतने ही डीप से हमें कट, कट करना है और उसके बाद हमको गुनिया से इस तरह से मार्किंग कर लेना है ताकि हमारा लाइन सीधा जा रहा है कि नहीं हमको मालूम चलेगा। तो हम दोनों तरफ कट काट कोने से मार्किंग कर लेते हैं इस तरह से। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा है कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह कंटेंट कंटिन्यू मिलता रहता है। दोस्तों हमने मार्किंग कर लिया है। अब हमको क्या करना है, ये जो पीस है इसको कट करके निकालना है। मैं ऊपर से भी आपको मार्किंग करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कट कर ले कट करने के लिए यहाँ पे एक स्टैंड बनाया हुआ है। आप यहाँ पे देखेंगे जो स्टैंड वाला पार्टी है वो इससे आधा सूत ऊपर है, बाहर है। वो इसके लिए है कि जब हम प्लाई अंदर मतलब रखेंगे तो हमको ये डालने में आसानी होगा। फिर उसके बाद क्या करना है, सीधा पट्टी लेना है और पट्टी को एक पहले एक बार एक खिला लगा लेना है। और एक खिला लगाने के बाद जो मार्किंग की है उसी एंगल में ये प्लाई को एकदम सेट कर लेना है, बराबर, थोड़ा भी आउट नहीं होना चाहिए। मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखेंगे एकदम मार्किंग के लाइन पे ये ये प्लाई का धार है और उसके बाद इसको फिक्स कर देना है। फिक्स करने के बाद दोस्तों क्या करना है, ये जो कटर मशीन का गेज है, जो ब्लेड है, उसको आपको जो मार्किंग है उससे थोड़ा बाहर निकालना है, क्योंकि वो जो पार्टिया है थोड़ा एक्स्ट्रा, आधा सूत एक्स्ट्रा है, तो इस ब्लेड को भी आधा सूत एक्स्ट्रा ला के इसको कट कर देना है। तो अब इसको दोस्तों क्या करना है, ये जो लाइन है उसके अंदर ही आपको कटर मशीन चलाना है, बाहर नहीं चलाना है। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे क्या करेंगे, एकदम मार्किंग को सही जगह पे मिला के रख देंगे और उसके बाद कटिंग कर देते हैं। यहाँ पे देखेंगे एकदम बराबर मार्किंग के एकदम मतलब बाहर की तरफ है, कटर मशीन का ब्लेड अंदर जाएगा। अब हम इसको कट कर देते हैं।
तो फाइनली दोस्तों हमने कटिंग को कर दिया है। अब देखेंगे तो एकदम मार्किंग के अंदर ही है। मैं इसके लिए काट कोने का मार्किंग आपको दिखाया ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। अब दूसरे तरफ का कट करूँगा। दूसरे तरफ भी काटने के लिए आपको क्या करना है, सेम तरीके से इसमें भी आपको पट्टी लगाना है और पट्टी को फिक्स करने के बाद इसको भी कटिंग कर देना है। तो फाइनली दोस्तों दोनों तरफ का कटिंग हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमको क्या करना है, ये देखेंगे हमारा कटिंग एकदम परफेक्ट तरीके से हो गया। अब हमको इस, इसको कट करना है। इसको कट करने के लिए आपको एक प्लाई का पट्टा लेना है, कोई भी वेस्टेज। आपका प्लाई का जो पट्टा है उससे ये जो प्लाई है इससे आपका वो जो प्लाई पट्टा है जिसको पहले वाइट वाला है वो थोड़ा मोटा रहना चाहिए। थोड़ा अगर एक डेकला में इतना मोटा रहे तो भी अच्छा है। तो इसको हम यहाँ पे कुछ इस तरह से फिक्स कर देते हैं। ये प्लाई का पट्टा किस तरह से फिक्स, किस, किस लिए फिक्स करें वह भी आपको मालूम चल जाएगा। यहाँ पे इसके ऊपर कटर मशीन को इस तरह से रख देना है और कटर मशीन को यहाँ पे फिक्स कर देना है। दोस्तों इस कटर मशीन का प्लेट हमने किस तरह से लगाया आपने नहीं देखा है तो मैंने वीडियो बना रखा है, आप जाइए चैनल पे देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, कटर मशीन का जो ब्लेड है वो मार्किंग के इस तरफ चलना चाहिए, मार्किंग के बाहर तो नहीं जाना चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या करना है, गेज का जो सेटिंग है वो यहाँ पे सेट कर लेना है। तो यहाँ पे हम सेट कर लेते हैं, हमारा फोर्टी एम वन एम एम मतलब इकतालीस एम एम के आसपास है। तो हम इकतालीस एम एम इधर, इकतालीस एम एम दूसरे तरफ बांध देते हैं। उसके बाद हम कटर मशीन चलाएंगे। दोनों तरफ का गेज परफेक्ट रखिए, सीधा रखिए तो कटर मशीन आसानी से चलेगा। तो यहाँ पे हम दोनों तरफ का गेज एकदम परफेक्ट तरीके से दोनों तरफ से बराबर रख लेते हैं और बराबर रखने के बाद इसको मशीन को फिक्स कर देते हैं। और उसके बाद ये जो गेज है इसको हम क्या करते हैं, खोल देते हैं, यानी लूज कर देते हैं। तो ये मशीन हमारा फ्री हो जाएगा इस तरह से ऊपर नीचे होने के लिए। और उसके बाद कटिंग करना है। और कटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो धार है इसमें टच करके प्लाई को इसमें अंदर रखना है और रखने के बाद ही कटिंग करना। कुछ इस तरह से जब अंदर रखेंगे तो कुछ इस तरह से टच हो जाना चाहिए। मैं इसको इसमें से निकाल देता हूँ और उसके बाद ब्लेड के नीचे इसको रख देना है एकदम प्लाई में टच करके। उसके बाद मशीन को चलाना है। तो यहाँ पे देखेंगे, मैं थोड़ा आपको चला के दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए एकदम मार्किंग के लेफ्ट साइड के तरफ कटिंग हुआ है, मतलब सही हुआ है। तो फाइनली दोस्तों हमने कटिंग कटिंग को कंप्लीट कर लिया। आप देखेंगे एकदम बराबर तरीके से हमारा कटिंग हो गया। मैं आपको पलट के भी दिखा देता हूँ। तो दोनों तरफ देखेंगे तो अच्छी तरीके से कटिंग हो गया। अब जो थोड़ा थोड़ा मटेरियल बचा है दोस्तों उसको मैं आरी से कट कर देता हूँ। मैंने शुरू में बोला था आरी का इस्तेमाल नहीं करूँगा, लेकिन वो थोड़ा है इसके लिए मैं आरी चला रहा हूँ, ज़्यादा तो नहीं चला रहा हूँ। और बाकी कोने में जो कचरा है उसको फर्शी से थोड़ा साफ़ कर दूँगा ताकि जो हमारा पार्टी अच्छी तरीके से बैठ जाए। तो फाइनली दोस्तों हमारा ये सफाई का काम हो चुका है। अब हम इसको इसके अंदर अगर डालते हैं तो आप देखेंगे एकदम परफेक्ट तरीके से एकदम बैठ जा रहा है। इसमें आपको एक एम एम का भी गैप नहीं देखने को मिलेगा, कहीं से भी आपको एक एम एम का गैप नहीं, नहीं देखने को मिलेगा। अगर इसको आप ऐसे फिक्स कर देते हैं फेविकोल ला के तो भी ये नहीं निकलेगा, लेकिन हम क्या करेंगे इसमें स्क्रू लगा देंगे। तो इसको क्या कहते हैं वापस निकाल लेते हैं।
इसमें से और निकाल के इसमें क्या करते हैं, खांचे में अच्छे तरीके से फेविकोल लगा देते हैं। फेविकोल लगा देने से जो ये जॉइंट फिक्स हो जाएगा अच्छी तरीके से। और उसके बाद इसमें हम स्क्रू लगा देंगे। तो आप यहाँ पे नज़दीक से देखेंगे दोस्तों, जो जॉइंट है आपको कहीं भी मतलब गैप तो दिखेगा ही नहीं, एकदम एम में काम हुआ है। अगर इस तरह से आप करेंगे तो आपका जो टी है वो मजबूत भी रहेगा और कभी मतलब गिरने का तो चांस सवाल ही नहीं पैदा होता कि गिर जाएगा। तो इस तरह से टी बनाइए, काफ़ी मजबूत हो जाएगा, आप भी खुश रहेंगे, जिसके घर पे काम करेंगे वो भी खुश रहेगा। तो फाइनली दोस्तों हमारा टी बन के कंप्लीट हो चुका है।
दोस्तों हमारा ये वीडियो, हमारा ये आइडिया आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको इसी तरह कंटेंट कंटिन्यू मिलता रहेगा। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।